Construct the angles of the following measurement 30 degree, 22 and half and 15 degrees. तो सबसे पहले हम 30 डिग्रीज बनाते हैं और वहीं से ही हम 15 डिग्री भी बना लेंगे क्विकली। हमें क्या करना है, ए पॉइंट के ऊपर 30 डिग्री एंगल बनाना है। देखो 60 डिग्री एंगल कैसे बनाते हैं हमने बहुत डिटेल में ऑलरेडी किया था, ठीक है, और इसमें फिर से हम करेंगे ही। और फिर 60 डिग्री एंगल का हम हाफ लेंगे और वो 30 डिग्री हो जाएगा, राइट। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, कंपास लो और उसको कितना भी खोल लो, नॉर्मली इतना अगर हम खोलते हैं, ठीक है। तो ये मैंने कंपास से यहाँ पे एक आर्क लगाई जो इस रे को, इस ए बी रे को एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करती है, से पॉइंट सी, ठीक है। अब कंपास उतनी ही खुली रहेगी जितना हमने ए से आर्क लगाई थी, ठीक है, जितनी ए से आर्क लगाई थी, इसको बिना चेंज किए सी पॉइंट से हम एक पॉइंट और लगाएंगे यहाँ पे, एक आर्क और लगाएंगे यहाँ पे, ठीक है। तो ये जो पॉइंट आया मेरा, ये वाला पॉइंट, इस पॉइंट को मैं ए से ज्वाइन करूँगा। तो इस पॉइंट को मैं ए से ज्वाइन कर देता हूँ, ठीक है। तो ये जो मेरी रे आई ये 60 डिग्री का एंगल बनाएगी। अगर मैं इस पॉइंट को डी बोल दूँ तो बी ए डी, ये जो मेरा एंगल बना ये बनेगा 60 डिग्री का एंगल, ओके, 60 डिग्री का एंगल बन गया। अब हमें इसका एंगल बाइसेक्टर लेना है। एंगल बाइसेक्टर कैसे करते हैं हम, उसके लिए फिर से आप ये कंपास उठाओ, और अब ज़रूरी नहीं है कि आप इसका साइज़ सेम रखो, आप इसको कम भी कर सकते हो, ज़्यादा भी कर सकते हो, मैं ज़्यादा कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद सी पॉइंट से आप एक आर्क इधर लगाओ, इस पॉइंट को मैं ई बोल देता हूँ, ठीक है। और बिना कंपास को चेंज किए हुए, इसकी विड्थ चेंज किए हुए, ई पॉइंट से भी आप एक आर्क इधर लगाओ। ये जो दो आर्क्स आपस में यहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही हैं, ये जो मेरा पॉइंट आएगा इसको से मैं एफ पॉइंट बोल देता हूँ। अब एफ पॉइंट को जब मैं ए से ज्वाइन करूँगा तो ये लाइन 60 डिग्री एंगल को, इस एंगल को बाइसेक्ट करेगी। तो ये मैं ड्रॉ कर देता हूँ यहाँ पे। तो ये जो मेरी रे बनी ए एफ, इसको अगर मैं अब चेक करूं तो ये मुझे 30 डिग्री का एंगल देगी, ठीक है। तो ये 30 डिग्री एंगल बन गया, ठीक है। तो यानी कि हमने इस 60 डिग्री वाले एंगल को बाइसेक्ट किया तो ये जो मेरा एंगल आया, इतना एंगल, ये कितना आ गया, 30 डिग्री, ठीक है, 30 डिग्री एंगल आ गया। तो पहला हमने बना लिया। अब जैसे हमने इस एंगल का एंगल बाइसेक्टर लिया ना, वैसे ही अब आप इस 30 डिग्री एंगल का बाइसेक्टर ले लो। उसके लिए क्या करना है कि अब ये तो ऑलरेडी एक आग लगी हुई है, ठीक है, ये रेड वाली, तो ये पॉइंट और ये पॉइंट, इन दोनों पॉइंट से इसी तरीके से मुझे दो आर्क्स इधर लगानी है। और उसके लिए फिर से आप चाहो तो चाहे इसको अब छोटा कर लो चाहे बड़ा कर लो, मैं थोड़ा छोटा कर लेता हूँ इसको, ठीक है। तो सी पॉइंट से ये मैं एक आर्क यहाँ लगाऊंगा, और ये जो मेरा पॉइंट आया इसको मैं जी पॉइंट बोल देता हूँ, ठीक है। तो जी पॉइंट से भी मैं एक आर्क लगाऊंगा, लेकिन दोनों केसेस में सी से और जी से कंपास की विड्थ सेम रहेगी, ठीक है। तो अब ये जो मेरे पास पॉइंट आया इसको मैं से एच पॉइंट बोल देता हूँ। अब इसको मैं जब ए से ज्वाइन करूँगा, ये मैं एक रे बना देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो इस एंगल को जब आप मेजर करोगे तो ये 15 डिग्री होगा। सो लेट्स सी दैट कि ये मैंने यहाँ से चेक किया तो ये 10 और ये बिल्कुल बीच में 15 डिग्री एंगल मेरा बन गया, ठीक है। तो ये जो मेरा एंगल, ये वाला एंगल बना, ये 15 डिग्री बना, ठीक है। मैं दोबारा से बता देता हूँ। पहले मैंने ये एक रे बनाई और ए पॉइंट से ये एक आर्क लगाई और उतनी ही कंपास खोल के मैंने यहाँ से एक पॉइंट लगाया। तो ये जो मेरे पास दो रेड आर्क्स आई हैं जहाँ पे इंटरसेक्ट करती हैं, इस पॉइंट को जब मैं ए से ज्वाइन करूँगा तो ये 60 डिग्री का एंगल बनेगा। 60 डिग्री एंगल बन गया। फिर हम 60 डिग्री के एंगल को बाइसेक्ट करेंगे। इसको जब बाइसेक्ट करेंगे, बाइसेक्ट कैसे करेंगे कि ये जो रेड वाली आर्क इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे, इन दोनों रेस को जिन जिन पॉइंट्स पे इंटरसेक्ट करती हैं उन दोनों पॉइंट से हम फिर से कंपास लेंगे और उसकी विड्थ कितनी भी रखेंगे, लेकिन सी और ई से बराबर विड्थ से हम दो ये आर्क्स लगाएंगे। वो जहाँ इंटरसेक्ट करेंगी उसको ए पॉइंट से जब ज्वाइन करेंगे तो ये जो लाइन है ये इस बड़े एंगल को 60 डिग्री वाले एंगल को बाइसेक्ट करेगी। तो यानी कि मेरे पास 30 डिग्री का एंगल आ गया, ये वाला, ये 30 डिग्री का एंगल आ गया, ठीक है। बी ए एफ ये 30 डिग्री हो गया। फिर सेम प्रोसीजर, फिर से ये आर्क जो ऑलरेडी लगी हुई है इन दोनों पॉइंट से मैं दो आर्क्स लगाऊंगा, उस पॉइंट को ए से ज्वाइन करूंगा और एक रे ड्रॉ कर दूंगा और वो जो है वो इस वाले एंगल का हाफ हो जाएगी, बाइसेक्ट करेगी उसको, तो ये 15 डिग्री मेरा इसका बाइसेक्टर 15 डिग्री एंगल बना देगा। डन, ये पार्ट हो गया। अब हम 22 एंड हाफ के लिए करते हैं। उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, पहले 90 डिग्री बनाओ, फिर 90 का हाफ लूँगा तो 45 डिग्री, फिर 45 डिग्री का हाफ लूँगा तो 22 एंड हाफ आएगा। जस्ट इन केस कभी आपको ना समझ में आए ना तो कैसे करना है इसको, तो आप रिवर्स ट्रैक कर लो कि जैसे 15 डिग्री, 15 बनाने के लिए ठीक है मैं 15 को अगर डबल करूँ तो 30 आता है और 30 का डबल करूँ तो 60 आएगा। ओके ठीक है, हमें पता है कि 60 कैसे बनना है, तो यहाँ से फिर हम ये बना सकते हैं। ऐसे ही 22 एंड हाफ, हमें ये पता है कि 22 एंड हाफ का डबल जो है 45 होता है और 45 का डबल जो है वो होता है 90। तो हमें ये पता है 90 कैसे बनाना है, फिर उसका हाफ करेंगे, फिर उसका हाफ करेंगे तो 22 एंड हाफ भी बन जाएगा। तो हम इस एंगल को बनाते हैं 22 एंड हाफ को। तो इस tutorial को हम थोड़ा सा क्विकली करेंगे, ठीक है, क्योंकि हम ऑलरेडी बहुत बार 90 डिग्री का एंगल बना चुके हैं और एंगल बाइसेक्टर्स भी कर चुके हैं। तो सबसे पहले ए पॉइंट से आप कितनी भी कंपास खोल के ये एक थोड़ी सी लंबी आर्क लगाओ, उसके बाद ये इस रे को जहाँ पे इंटरसेक्ट करती है उस पॉइंट से बिना कंपास की विड्थ चेंज किए हुए पहले ये एक आर्क और फिर यहाँ से एक और आर्क, लेकिन दोनों केसेस में हमने विड्थ कंपास की अभी बराबर रखी है। जितना ए से हमने कंपास को खोल के ये आर्क लगाई थी उतनी ही कंपास खुली रहेगी और ये आर्क, और उतनी ही कंपास खुली रहेगी और ये आर्क। उसके बाद नाउ यू कैन चेंज, तो उसके बाद मैं इसको थोड़ा सा चेंज कर सकता हूँ अगर मैं चाहूँ, ना चाहूँ तब भी ठीक है, वो भी काम चलेगा। फिर मैं यहाँ से एक आर्क यहाँ लगाऊंगा और एक आर्क यहाँ से लगाऊंगा सेम विड्थ की, तो यानी कि यहाँ से मैंने जितनी कंपास खोल के एक आर्क लगाई उतनी ही कंपास खोल के यहाँ से एक आर्क लगाऊंगा। फिर ये जो मेरा पॉइंट आएगा इसको मैं ए से ज्वाइन करता हूँ तो ये मेरा क्या बन जाएगा, 90 डिग्री का एंगल। तो ये मेरा एक 90 डिग्री का एंगल बन गया, ठीक है। इसको हम लास्ट में वेरीफाई भी करेंगे। तो अब मुझे क्या करना है कि ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट और ये पॉइंट, अब मैं इन दोनों पॉइंट से एक एक आर्क लगा के 90 डिग्री का पहले बाइसेक्टर लेता हूँ, ठीक है। तो ये जितनी भी आर्क खुली हुई है इट विल वर्क, मैं थोड़ी और भी खोल सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से मैंने ये एक पॉइंट इधर लगाया और इतनी ही विड्थ कंपास की खुली रहेगी और मैं एक पॉइंट और लगाऊंगा। ये थोड़ा सा मैं दोबारा बना देता हूँ ताकि ये इंटरसेक्ट कर जाए अच्छे से। तो ये मेरा एक पॉइंट आ गया। अब इस पॉइंट को, इस पॉइंट को मैं ए से ज्वाइन करूँगा। इसको जब मैं ज्वाइन करूँगा तो ये मेरा 45 डिग्री का एंगल बन जाएगा। और अब मुझे क्या करना है, यही प्रोसेस रिपीट करना है। और अब ये जो मेरा एंगल आया बी ए, इसको मान लो मैं सी बोल देता हूँ, बी ए सी। अब मुझे इसका एंगल बाइसेक्टर लेना है, सेम प्रोसेस, फिर से आप कंपास लो, मैं थोड़ी कम कर लेता हूँ इस बार। और यहाँ से मैंने एक आर्क यहाँ लगाई और उतनी ही कंपास खुली रहेगी और एक आर्क मैं और लगाऊंगा। तो ये जो इनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आया इसको मैं ए से ज्वाइन करता हूँ, इस पॉइंट को मैं डी पॉइंट बोल देता हूँ। तो ये जो मेरा एंगल बना बी ए डी, ये 22 एंड ए हाफ डिग्री का बनेगा। इसको हम वेरीफाई कर लेते हैं। तो ये अगर आप देखोगे ये मेरी 90 डिग्री एंगल बन गया, ये 45 डिग्री बन गया और ये 22 एंड ए हाफ बन गया, ठीक है। तो हमने 90 डिग्री बनाया, उसका एंगल बाइसेक्टर लिया तो 45 मिल गया, फिर उसका एंगल बाइसेक्टर लिया तो 22 एंड ए हाफ डिग्री एंगल बन गया। So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.